टोरी के स्टार्टिंग बहुत पास टाइम से होती है जहां पर हमें दो में लीट पताये जाते हैं वर्स्ट का नाम गौन मेंग है और सेकंड का नाम वांग मेंग है स्टोरी में आगे मैं इनको गौन और वांग कहकर ही बोल दूँगी तो जो गॉन होता है वो स्कोलर होता है और जो वैंग होता है वो ग्रैंड मास्टर होता है यानि की गॉन से एक उपर की पोस्ट पर तो जो वैंग होता है वो अपने देश की रानी को मारने की बात कर रहा होता है बट कौन उस बात का एकदम विरोध कर रहा होता है हां का किंग अपनी वाइट से दूर एक डांसर का एकदम डांस एंजॉय कर रहा होता है और वहाँ उसकी वाइफ जिसको मरवाने की प्लाइनिंग चल रहे थी उन पर एशिन्स अटैक कर देते हैं अटे टाइम राणी गजू की जान को बचाने वहां पर एक लड़की आ जाती है और उन सभी एशिन को मार भगाती है यहां स्टोरी का फर्स्ट प्लोट रिवील होता है जाओ फैंग यान को राणी की विश्वास दीतने के लिए जो की एक साइकिक था उसे भेज़ा था बट उसने राजा की दिल में काफी मतलब मैंने हो प्लेट कर दिया कि राणी तुम्हारा बुरा चाहती है वो तुम पर अटैक करवाती है इस लड़की ने रानी गजू की जान बचाई थी, वो और कोई नी, गॉंग की बोडिगाड होती है, जो उसके पास आकर बताती है, उसने रानी की जान आज बचा ली है, और वो अपनी मास्टर यान की गॉंग की सुरक्षा के लिए उसको एक डैविय जेट पैंडेंट देत है, और हमारी फीमेल इड का नाम कस्यांग स्यांग होता है, जो मुवी के लिए इंटरव्यू देने आई होती है, और काफी कोशिशों के बाद खुद के लिए ड्रस का इंतिजाम करकर, अपने ओडिशन के लिए तियार हो रही होती है, बट इतने में उसकी नजर, उसके ए अनल ऊसके यादा है, गसी नहीं कि आने लाग जाता है, इतने एकसी नहीं के लिए अनी इतने दील से गाती है कि लिए लिए, इसका ही थे छिखनाग और वहां से चली जाती है और बार में बैटके एकदम से ड्रंक हो चुकी होती है पूरी उसी टाइम ग्जियांग का एक्स पीएफ उसको कॉल करता है बट स्टिल वो उसके कॉल में उसकी बेस्ती करकर उसका कॉल कट कर देती है इतने में गजियंग को डिरेक्टर का कॉल आता है जिसको बताता है कि तुम मूवी के लिए स्लेक्ट हो चुकी हो और जिस बात से गजियंग बहुत खुश हो जाती है तो ये पास ताइम में शिफ्ट हो जाते है जहां गोंग को मारने में का बोडिगार जाया होता है गोंग अपने सामने और इक तम नहीं जगा को देख कर में एकत्म से हैरान हो जाता और और हो सोचिल सिन लगता के हlsे भाग की दूसरी दुनिया तो नहीं आगया और एक कार से गॉंग का एक्सिटेंट होनी वाला होता है बट इतने में हमारी फीमेल इट ग्जियांग आकर उसको बचा लेती है जो उस टाइम आविसली नशे में धुत्ती गॉंग बड़ी हैरानी से उसको और उसके कपड़ों को देखता है और पार पार पूझता रहता है कि आखिर ये जगा कौन सी है बिकॉज गॉंग के लिए वो सब कुछ नया था ना अठ हमारी फीमेल इट ग्जियांग जो आविसली नशे में धुत्ती उसको ये लग रहा होता है गॉंग के कपड़ों को देखकर ही कि ये भी किसी ड्रामा में काम करता होगा और अपने आपको बता रहा है कि भाई मैं स्कॉलर हूँ इतने में ग्जियांग में लीट के हाथों में चोड देखती है और अपना हेंकी उसके घाव पे बांध कर टैक्सी लेने जा रही होती है पिर इतने में कॉंग एक्दम से परेशान वहां से कहीं सुनसान सी जगा पे चला जाता है और वही पेंडिन निकाल कर उसके पीछे क रोल मिल गया होता है और इतने में ग्जियांग का एक्स पॉइफ्रेंड उसको कॉल करकर मिलने के लिए बुलाता है और ना चाहते होए भी ग्जियांग को उसे मिलने जाना पड़ता है एक्स पॉइफ्रेंड को मिलने के लिए पहुंचती है वह उसको अपने साथ लेकर कह और उसको गालिया निकाल कर वहां से चली जाती है धर की इंसान जा मर जाते हिम्मत कैसे हुई मेरे फाइदा उठाने की कि ऐसी हालत देखकर उसके मैनेजर को समझनी आता आखिर ज्यांग और फई की बीच चल के रहा है एक्छलिस के मैनेजर को इनका पास लेशन्शिप पता फाल तो दूनिया में पहुँच करती जाती है कि आसे सट्या के चूड लगी थी यूम तबसे ही के तिल में चूंक के लिए फीलिंग है और वो बड़े होकर भी उसी की बाड़े काड़ बनी फ्यू शुरू से गॉंग को पसंद कर दिया बर गॉंग को इस वीशे के बारे में कुछ नहीं पता हाँ यू को जैसी पता चलता है कि गॉंग अब तक वापिस नहीं आया है जब से वो बांग के महल से निकले है तो फटा फट वांग के महल पहुंच जाते है और सिधा उसकी गर्दन पर तलवार रखते थी है कि गॉंग कहा है क्या तुमने उसको मारा तो नहीं अगर तुमने उसे मारा है तो मैं तुम है मार दूँगी और यहां वैंग यह बाते सुनकर एक्टम से हर्ट हो जाता है और उसकी नजरों से हमें यही पता लग जाता है कि वाण यू को पसंद करता है वैंग बातो बातों में यू के सामने दो सिचूशन्स रखते ते ता दिखाया जाता है कि जिसमें और बच्चे उसको बुली कर रहे थे उस टाइम यू ने आकर उसको बचाया था और यहां गॉंग को भी पता लग जाता है कि उसके वाड़ी गार्ड को वैंग ने पकड़ लिया है यहां दूसरी तरफ ग्जियांग उसकी सिस्टर और ब्राउन बालो वाला प्राणी बहुत खुश होते हैं उसकी मुवी की शूटिंग के लिए पर वहां जाकर ग्जियांग को अपनी ओपनेट हिरोईन से पता लगता है कि उसको यह रोल उसके काबिलियत पर नी वलकि उसके XBF के एहने और कनेक्शन पर मिला है जिस पाद से ग्जिया पर इंट्री जो घोड़े पर होता है उसकी दुनिया पर किसी ने उस पर जान लेवा हमला किया होगा और वह उस पेंटेंट के थूँ इस वाली दुनिया में पहुंच गया होगा नहीं अपने पास्टाइम से प्रेजन के टाइम पर इतने में घ्जियांग आती है और वह इसी पीच ग्जियांग गायल हो जाती है और गोंग वह फटाफट लेट कर ग्जियांग को समहालता है पुश तो आता है पर वह उस मरे हुए इंसान को इसे हवा में गायब उत्ते देख कर फिर से भिष हो जाती है दूसरे बाद ग्जियांग की आँख हॉस्पिटल में ख जाते हैं उसका फोन किसी और के पास नहीं गॉंग के पास होता है एक्चली हुआ यह होता है कि जब ज्यांग भिहोश होती है तो उसको ढूंदा हुआ उसका एक्स प्रॉइफरेंट वहां पर आ जाता है और गॉंग हडबड़ी में वहां से भागते वक्त अपना लॉकेट वहां गिरा देता है और वह गलती से घ्जांग का फोन वहां से उठा लेता है अरे लोकेट नहीं उसका वही जादूई पैंडेंट सभा में उता है और वहां पर दूसरे लोग उसको प्लैन का बोल रहे होते कि तो इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता है तो मतलब कि गॉंग क काफी मार पीटकर और दर्द देखकर उसके पता कर रहा था कि और घर गॉंहान है वहां उसके बूड़ी कार्ड कर नहीं रहा था है और यू को पड़न के लियू तो उसको नुक्सान नहीं पहुंचान और तो क्या कर रहा है पहां से सभी सैनिकों को भगाने के बाद बैंक फटा-फट यू की रस्तियां खोलता है और उसको बताता है कि अभी तक गॉंग की बाड़ी नहीं मिली है इसका मतलब वो जिन्दा है इसे सुनकर मलो यू को भी काफी राहत होती है यहां गॉंग सोल्वी सिताबदी को छोड़कर 21 सिताबदी की जगाओं को बड़े ध्यान से देख रहा होता है कि कैसे रस्ते हैं कैसी गाड़ियां हैं वगेरा वगेरा वैसे देखा था जाये तो गॉंग अपने हिसाब से तो फ्यूचर में आ था ना कहां वो सोल्मी सिताबदी से बिलॉंग करता था कहां वो इस टाम 21 वी सिताबदी के अंदर था और यहां गॉंग भी अपना फोन ढूंटे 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 गॉंग के पास पहुंची जाती है बट उस टाम गॉंग अच्छी कंडिशन में नहीं होता इसने में उन दोनों को पोलिस आगर पकर लेती है एक्चुली गॉंग ने तो हॉस्पिटल के कपड़े पहने होते है और उपर से गॉंग उसका मलब हुलिया भी ऐसा होता है कि डॉक्टर को शेक हो जाता है कहीं दोनों मेंटल हॉस्पिटल से भागे तो नहीं है बर स्टल दोनों वहां से भी रफुचकर हो जाते है यहां गॉंग फर्स टाइम कार में बैटकर तो ऐसा डर रहा होता है कि जैसे कि वो अभी मर जाएगा जैसे कि यहां हर चीज उसके लिए नहीं थी तो वो हर छोटी-छोटी बात गजियांग से पूचता है गजियांग भी बोलती कि तो को इतनी बात नहीं पता लाएक उसको एक तरसे उस पर डाउट हो जाता है गजियांग फटाफट अपने डारेक्टर के पास पहुंचते है उसको सौरी बोलने के लिए जिस वज़े से अफी प्रॉब्लम का सामना करना बड़ा था टारेक्टर उसे डूसरी को सौरी बोलने के लिए कहते हैं और यहां पर गजियांग नोटिस करती कि गउनग को heti उसकी चौट पर दबाई लगाती है और गउनग का उसके बाल कटवा देती है उनका रियक्शन मेरे को लगा कि तुम मेरे को किसी डॉक्टर के पास ले के जाोगे पर तुम तो मेरे को नाएकी दुकान में ले आई और तुमने मेरे बाल भीकट वारी है, क्या तुम पागल हो, तुम्हें पता है, बाल पेरेंट के थ्रू बच्चों को दिया गया है, गिफ्ट होता है, उस टाइम पे बाल काटना काफी बैड ओमन मानते थे, बहुत अशुब मानते थे, यहां वैंग गॉंग को याद कर रहा कि अपने घुटनों पे आकर मुझसे माफी मांग, पर ऑफिसली गजियांग उस नही हिरोईन को काफी कुछ सुना देती, कि लोग तेरे बारे में सही कहते है, और जिसकर सुनकर उस नही हिरोईन को इतना पारा चड़ता है, कि वो गजियांग को एक थपड मार देती है, ब इसके बिन वो घर वापिस नहीं जा सकता था, और गजियांग को यह बात समझने आती, कि नहीं मैं तुम्हें छोड़ देती हूं, तुम्हें कहां तक जाना है, तुम्हें नियर के रेलबे तक छोड़ देती हूं, या कहीं भी, बट और इन ही बातों बातों में, गॉंग पेंटेंट का यूस करते हुए, गाड़ी के अंदर से इकाहब हो जाता है, और जब गजियांग वो ध्यान देती है, तो वो एक्दम से शौक हो जाती है, कि यह बंदा गाड़ी के अंदर बैठा बैठा है,